Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
ज्यादा देर बात करने से सिर फटने लगता है आपका या कान में दर्द होता है। लोग कहते हैं कि इसकी वजह है मोबाइल फोन से निकलने वाला खतरनाक रेडिएशन, लेकिन ये तो छोटी मोटी दिक्कतें हैं। सोशल मीडिया का दावा है कि mobile radiation तो इतनी तेज है कि ये पॉपकॉर्न तक पका दे। जरा सोचिए फिर ये मोबाइल फोन आपकी सेहत का क्या हाल कर देगा। क्या आपकी जान का दुश्मन है आपका mobile phone?
Gonna work. Give it a second. Do it.
महज दस सेकंड। दस सेकंड के भीतर मोबाइल फोन की रेडिएशन की ऊर्जा से पककर पॉपकॉर्न बन गए मक्की के दाने। मोबाइल फोन से निकलने वाली रेडिएशन की ताकत ये है। जब दस सेकंड में मक्की के दानों का ये हाल हो गया तो आप तो फिर दिन के करीब छह सात घंटे मोबाइल से ही चिपके रहते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद क्या चुनेंगे आप, मोबाइल फोन या अपनी सेहत? आपने कई बार सुना होगा कि mobile radiation से सुनने की क्षमता कमजोर हो जाती है, ब्रेन डैमेज हो जाता है, यहाँ तक कि कैंसर भी हो सकता है। लेकिन इस दावे की सच्चाई है क्या? ये जानने के लिए सबसे पहले तो हमने खुद ही mobile radiation टेस्ट करके देखा।
इस तरह से देखिए, चार फोन्स पर यहां हम कॉल कर रहे हैं और बीच में मकई के दाने रखे हैं। कुछ सेकंड्स हम इसको रखकर देखते हैं, जिस तरह के वायरल वीडियो में दिखाया गया है कि क्या वाकई मकई के दानों पर कोई प्रभाव पड़ रहा है। यहां जिस तरह का हमें डेमो में दिख रहा है कि मकई के दाने जूं के तूं रखे हैं।
हमारी मक्की के दानों पर तो मोबाइल फोन की रेडिएशन का कोई असर ही नहीं हुआ। तो क्या वायरल वीडियो में इस्तेमाल हुए मोबाइल फोन कुछ अलग है? पॉपकॉर्न को पकने के लिए करीब दो सौ डिग्री सेल्सियस का तापमान चाहिए होता है। वीडियो में मक्की के दानों के पॉपकॉर्न बन रहे हैं, यानी मोबाइल से दो सौ डिग्री सेल्सियस तक की गर्मी तो निकल ही रही होगी। इंसानी शरीर का सामान्य तापमान सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है, लेकिन यही शरीर बुखार होने पर चालीस डिग्री तक की गर्मी भी बर्दाश्त नहीं कर पाता। तो फिर मोबाइल फोन से निकलने वाली दो सौ डिग्री सेल्सियस की गर्मी इंसानी शरीर कैसे बर्दाश्त कर लेगा?
क्या मोबाइल फोन से निकलने वाली रेडिएशन की ऊर्जा इतनी तेज हो सकती है कि पॉपकॉर्न ही पका दे? mobile radiation का इंसानी शरीर पर क्या प्रभाव हो सकता है? क्या आपको अभी इसी वक्त अपना मोबाइल फोन खुद से दूर कर देना चाहिए? इन सवालों के जवाब तलाशने के लिए सबसे पहले हम पहुंचे कोलकाता के variable energy cyclotron centre. V E C C Bharat सरकार के एटॉमिक एनर्जी विभाग की शोध एवं विकास इकाई है।
हमारा जो मोबाइल से रेडिएशन निकलता है उसका मेजर वैल्यू ही माइक्रोवाट पावर लेवल में minus twenty seven D B M, यानी कि वो फ्यू माइक्रोवाट। तो फ्यू माइक्रोवाट से कोई पॉपकॉर्न नहीं बन सकता, उसके लिए वाट लेवल पे पावर चाहिए जो कि माइक्रोवेव ओवन में होता है। अगर उतना तापमान अगर मोबाइल में निकलने लगे जो पॉपकॉर्न को भून सके तो हम लोगों का हाथ जल जाएगा सबसे पहले मोबाइल रखने से।
लेकिन मोबाइल फोन की रेडिएशन का इंसानी शरीर पर कोई असर होता है तो इसका जवाब जानने के लिए हम कोलकाता के अपोलो ग्लैनिगल्स अस्पताल में न्यूरोसर्जरी विभाग के head doctor S N Singh के पास पहुंचे।
ब्रेन कैंसर बोलिए, सुनने की क्षमता बोलिए या और भी कोई रिलेटेड जो रेडिएशन से डैमेज होता है, इस तरह का भी कोई भी बात क्लियर कट नहीं सामने आया है। कुछ टेस्ट हुए हैं जो भी कि अभी भी इनकंक्लूसिव है। लॉन्ग टर्म में जाके क्या आएगा नहीं पता किसी को, इसलिए लोगों को ये कहना है कि परहेज रखा जाए।
लेकिन अगर मोबाइल फोन की रेडिएशन से पॉपकॉर्न बन ही नहीं सकता तो फिर वायरल वीडियो में जो दिख रहा है वो क्या है? तो इस राज से भी पर्दा उठा देते हैं। ये वीडियो साल दो हज़ार आठ या नौ का है। हमारे सहयोगी चैनल सी एन एन ने करीब दस साल पहले इस वायरल वीडियो की गुत्थी सुलझाई थी।
We sat together and said, how can we create something that's funny, hilarious, um, causes people trying to emulate it, and eventually, of course, touching on our business. The real thing is a mixture between the kitchen stove and digital editing. So basically,
So you fried the popcorn separately somewhere else, and you just dropped it in there, and then you digitally went in there and removed the kernels.
that's right. Absolutely. You got it.
हुआ दरअसल ये था कि कार्डो सिस्टम्स नाम की एक ब्लूटूथ हेडसेट बनाने वाली कंपनी ने अपने विज्ञापन के तौर पर यह वीडियो बनाया था ताकि मोबाइल फोन के रेडिएशन का खतरा दिखाकर ब्लूटूथ हेडसेट की खरीद बढ़ाई जा सके। तब कंपनी के सी ई ओ अब्राहम ग्लीजरमैन ने सी एन एन को दिए इंटरव्यू में इस वीडियो के पीछे की कहानी बताई थी। वायरल वीडियो सिर्फ एडिटिंग तकनीक का नमूना है। वीडियो में उछल रहे ये पॉपकॉर्न इन मक्की के दानों के नहीं हैं, बल्कि ये पॉपकॉर्न ऊपर से गिराए गए हैं और फिर एडिटिंग तकनीक के जरिए ऐसा आभास दिया गया है कि मक्की के ये दाने मोबाइल के रेडिएशन की ऊर्जा से पॉपकॉर्न बन गए। जैसे जैसे पॉपकॉर्न गिराए जाते हैं वैसे वैसे एडिटिंग के जरिए टेबल से मक्की के दाने एक एक कर गायब कर दिए जाते हैं ताकि ऐसा लगे कि ये दाने ही पककर पॉपकॉर्न बन गए, लेकिन हकीकत में ऐसा हुआ ही नहीं। और फोन फोन तो बस यूं दिखाने के लिए ही टेबल पर रखे गए हैं।
ये वायरल वीडियो सिर्फ एक कंपनी की कमाई का पैतरा था। भारतीय संचार मंत्रालय ने भी मोबाइल फोन के रेडिएशन से होने वाले खतरों को नकारा है। मंत्रालय की वेबसाइट पर लिखा है, डब्ल्यू एच ओ ने पिछले तीस साल में किए गए लगभग पच्चीस हजार शोधों के आधार पर यह निष्कर्ष निकाला है कि मोबाइल फोन की रेडिएशन से इंसानों को होने वाले खतरे का कोई ठोस सबूत नहीं पाया गया है। लिहाजा News18 India की पड़ताल में वायरल खबर गलत साबित हुई है।